hardik pandya और natasa शादी के चार सालों में ही अलग क्यों हुए, इस पर तो कई तरह की बातें आई है। एक तरफ लोगों ने कहा कि natasa बहुत ही ज़्यादा एम्बिशियस थी और hardik pandya से पैसा बटोर कर वो अपने देश निकल गई। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि hardik pandya ने natasa पर चीट किया है, वो हमेशा दूसरी लड़कियों के साथ अफेयर में थे। अब इसी बीच natasa को लेकर एक शॉकिंग खुलासा किया है उनके एक्स बॉयफ्रेंड अली गोनी ने। natasa एक टाइम पर अली गोनी के साथ रिलेशनशिप में थी, दोनों ने नच बलिए शो में भी हिस्सा लिया था। अब अली गोनी ने एक लेटेस्ट इंटरव्यू में अपने पुराने अफेयर और उसके ब्रेकअप के बारे में बात कही है और अली गोनी ने जो कुछ बात कही है उसे देखकर लोग कह रहे हैं कि शायद hardik pandya को भी natasa ने इसीलिए छोड़ा। अली गोनी ने कहा कि उनकी एक एक्स girlfriend थी, उन दोनों का रिश्ता बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन वो रिश्ता टूटा इसलिए क्योंकि उनकी वो एक्स girlfriend उनकी फैमिली के साथ नहीं रहना चाहती थी। उस girlfriend ने कहा था कि शादी के बाद हम दोनों अलग-अलग रहेंगे, क्योंकि अली गोनी अपनी फैमिली के साथ रहना चाहते थे और natasa जो है वो अली के साथ तो रहना चाहती थी, लेकिन अली की फैमिली के साथ नहीं रहना चाहती थी। इसीलिए natasa ने अली को कहा था कि मैं अलग रहूंगी और तुम अपनी फैमिली के साथ रहना। तो अली गोनी ने कहा कि वो शादी के बाद पूरी फैमिली के साथ ही रहना चाहते हैं, वो ना अपनी फैमिली को अकेला छोड़ेंगे और ना ही natasa से दूर रहना चाहेंगे। वो इस तरह की शादी बिल्कुल नहीं चाहते हैं। बस यही एक वजह थी जिस कारण इन दोनों के बीच ब्रेकअप हो गया। अली गोनी ने कहा कि मैं अपने चीज़ों को लेकर बिल्कुल स्पष्ट था कि मैं अपने परिवार को कभी नहीं छोड़ूंगा, मैं हमेशा अपनी फैमिली को साथ लेकर चलूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। बस वो अपने इन्हीं प्रिंसिपल से स्टिक रहे। natasa उसके लिए एडजस्ट नहीं करना चाहती थी और इसीलिए दोनों सेपरेट हो गए। अली गोनी की ये बात सुनकर लोग यही कह रहे हैं कि अली गोनी natasa के बारे में ही बात कर रहे हैं, क्योंकि natasa और अली गोनी का रिश्ता बहुत अच्छा था और वो किस कारण टूटा ये कारण आज तक नहीं समझ आया। लेकिन अब जब अली गोनी ने ये बात बताई है तो लोग कह रहे हैं कि natasa और अली गोनी का रिश्ता भी इसीलिए टूटा। और अब लोग कह रहे हैं कि क्योंकि hardik pandya अपने भाई अपनी मदर से बहुत ज़्यादा क्लोज है, शायद natasa उनके साथ एडजस्ट नहीं कर पाई, इसीलिए natasa ने hardik को भी छोड़ दिया। हालांकि सच्चाई क्या है ये कह नहीं सकते।